हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। तो अभी हम लोग प्रतिशत देखेंगे, PERCENTAGE MATHS का एक चैप्टर है नेवी एमआर के लेवल का। मैं आपको क्वेश्चंस करवाऊंगा जिस टाइप के नेवी एमआर के एग्जाम्स में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो प्रतिशत अभी हम लोग कवर करेंगे, कोशिश करेंगे कि पूरी प्रतिशत को एक वीडियो के माध्यम से मैं आपको समझा दूंगा। और थोड़ा सा मेरा आवाज़ जो है धंसा हुआ है, इवन आवाज़ बहुत कम आ रहा है तो आवाज़ निकल ही नहीं पा रहा है, तो फिर भी मैं पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो थोड़ा सा आप लोग कोऑपरेट करना और बाकी एक चीज़, वीडियो को लाइक कर देना और शेयर तो आप लोग करते ही हैं मेरे दोस्त अपने दोस्तों में, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। चलिए अभी देखते हैं प्रतिशत क्या होता है। तो प्रतिशत पढ़ने से पहले आप लोग एक चीज़ समझ लीजिए, प्रतिशत आखिरकार होता क्या है। जैसे प्रतिशत का मतलब यहाँ पर, यहाँ पर दो चीज़ यहाँ पर देख सकते हो, प्रति और यहाँ पर सत, मतलब कहने का मतलब पर हंड्रेड, सत, सत मीन्स होता है हंड्रेड यानी सेंचुरी। प्रति सौ किसी भी चीज़ का जो मान होता है सौ पर वो क्या होता है, वो उसी को हम लोग प्रतिशत कहते हैं। जैसे मान लीजिए आप हैं तो आप अपने आप में कितना परसेंट है, तो आ, कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, ठीक है ना। इतना आप लोग समझदार हैं, समझ रहे हैं। मान लीजिए आप, आप हमारे घर इनविटेशन में आए, मान लीजिए मैं आपको इनवाइट किया कि आपको आना है मेरे पास, तो आप यदि मेरे पास आते हैं तो ऐसा तो नहीं हो, होगा कि आप अपनी बॉडी का फिफ्टी परसेंट वहाँ रख देंगे, फिफ्टी परसेंट यहाँ रख देंगे। मतलब कोई भी चीज़ अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। इतना समझ गए, समझदार लोग हैं। बाकी देखिए एक का वैल्यू होता है हंड्रेड परसेंट, इतना तो समझदार हैं। तो हंड्रेड परसेंट कैसे हुआ? मान लीजिए वन बाई टू का वैल्यू कितना होगा, फिफ्टी परसेंट हो जाएगा इस प्रकार से, क्योंकि इधर मैं बटे में टू दो करता हूँ तो इधर भी दो कर दूंगा, तो वन बाई टू का मतलब हो जाएगा फिफ्टी परसेंट। आखिर कैसे हो रहा है तो यहाँ पर समझेंगे। वन बाई टू जो है इसको हम लोग फ्रैक्शन से वन बाई टू का मतलब हो, हो गया फिफ्टी परसेंट। आखिर कैसे हो रहा है फिफ्टी परसेंट? तो देखिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि फिफ्टी परसेंट आखिर कैसे हो जा रहा है। तो वन बाई टू है तो इसको फ्रैक्शन है, तो फ्रैक्शन से हम लोग को परसेंट में चेंज करने के लिए हंड्रेड से इंटू करेंगे तो फिफ्टी टाइम्स जाएगा और ये हो जाएगा फिफ्टी परसेंट, ठीक है। और अगर कोई मान लीजिए यहाँ पर PERCENTAGE परसेंट है, जैसे मान लीजिए फिफ्टी परसेंट है, इसको फ्रैक्शन में बदलना है तो यहाँ पर देखिए यही समझना है आपको, प्रतिशत का मतलब क्या होता है, बट्टे का सौ होता है। प्रतिशत का मतलब होता है बट्टे का सौ, इस प्रकार लिखिए, या फिर आप इसको डायरेक्ट बट्टे का सौ इस प्रकार लिख सकते हो। मतलब प्रतिशत का मतलब क्या होता है, प्रतिशत का मतलब होता है बट्टे सौ, सीधे सीधे मतलब ये तो देसी लैंग्वेज में लिख दिया हूँ, बाकी इतना समझ लीजिए कि परसेंट का मतलब क्या होता है, वन अपॉन हंड्रेड होता है, ठीक है। तो इतना समझ गए हैं। तो इस प्रकार आप यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हैं, वन का वैल्यू हंड्रेड परसेंट होता है, बाकी वन बाई टू का होता है फिफ्टी परसेंट। इस तरीके से आप याद कर सकते हो। वन बाई फोर का होता है ट्वेंटी फाइव परसेंट, बाकी आप लोग निकाल सकते हैं। तो सीधे सीधे मैं आपको बताता हूँ, जो प्रतिशत होता है ना, बिल्कुल नेवी एम आर के लेवल से देखा जाए तो बहुत ही बेसिक पूछा जाता है। जैसे मैं आपको अभी बेसिक आपको समझा देता हूँ कि किस प्रकार से प्रतिशत को आप समझ सकते हैं। पहले तो आप समझ लीजिएगा तो क्वेश्चन आराम से कर दीजिएगा। तो देखिए, जैसे मान लीजिए एक हज़ार है, एक हज़ार है, एक हज़ार का कहा जा रहा है, एक हज़ार का फिफ्टी परसेंट कितना होगा, फिफ्टी परसेंट कितना होगा। तो समझदार लोग हैं आप, सीधे सीधे बोल दीजिएगा कि फिफ्टी परसेंट का मतलब ये तो सबको मालूम है कि आधा हो पाँच सौ हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर फिफ्टी परसेंट का फ्रैक्शन वन बाई टू होता है, तो एक हज़ार में वन बाई टू भी कर दीजिएगा, वन बाई टू भी कर दीजिएगा तो आपका पाँच सौ आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर अगर बात करते हैं नियम से अगर बनाया जाए, आप जैसे बच्चे क्लास में आप पहले निकालते थे एक हज़ार का पचास परसेंट कितना होगा, तो जैसे लिखते थे एक हज़ार का का मतलब क्या होगा गुना, और पचास है तो पचास, और PERCENTAGE का मतलब मैं, मैं, मैंने बताया बटे का सौ होता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से होता है। तो समझ यहाँ पर एक जीरो हो जाएगा, तो दो जीरो से दो जीरो काट दीजिएगा और पचास से दस में गुना कीजिएगा पाँच सौ। इस प्रकार आप कर सकते हो। मान लीजिए यहाँ पर आठ सौ है, आठ सौ का बीस परसेंट निकालना है, आठ सौ का बीस परसेंट निकालना है तो किस प्रकार निकालिएगा आप एक बार देख लीजिए। ये मत सोचिएगा, अगर आपको आता है तो आप वीडियो को थोड़ा सा आप स्किप कर दीजिएगा, लेकिन जो उनको नहीं आता है उनके लिए थोड़ा सा ये अच्छी क्लासेस होनी चाहिए। देखिए आठ सौ है तो आठ सौ लिख दीजिए, और का का मतलब गुना होता है ना, और बीस है तो बीस यहाँ पर लिख दीजिए, और प्रतिशत का मतलब मैंने बताया आपको बटे का सौ होता है, ठीक है। तो यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो मैंने काट दिया, और दो आठ सोलह, और ये एक जीरो, इवन एक सौ साठ हो जाएगा। बीस परसेंट कितना हो जाएगा, एक सौ साठ हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आप समझदार हैं, समझ सकते हैं। बाकी कुछ क्वेश्चन भी हम लाए हैं, आपको कराएंगे। तो जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए कोई नंबर है, सपोज कीजिए कोई नंबर है, नंबर मान लीजिए आपका आठ सौ है, बार बार आठ सौ लेना सही नहीं है, मान लीजिए सात सौ है और आपको इस प्रकार से लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाएगा, वो सब मैं आगे करवाऊंगा। जैसे अभी मैं समझा देता हूँ, जैसे सात सौ का यदि कोई संख्या सात सौ है तो उसका बीस परसेंट, उसका तीस परसेंट कितना होगा, ठीक है ना। तो सात सौ का सीधे सीधे यहाँ पर समझ लीजिए, सात सौ का आपका तीस परसेंट निकालना है तो कैसे निकालिएगा, तो वही आपको लिख देना है सात सौ का सात सौ और का का मतलब गुना और तीस है तो तीस बटे का सौ, ठीक है ना। दो जीरो से दो जीरो काट दीजिएगा, सत्रह का इक्कीस, दो सौ दस। तो साथियों ये सब तो आप लोग देख लिया। ये जो है प्रतिशत का मतलब क्या होता है, बट्टे वन अपॉन हंड्रेड होता है, ठीक है ना। इतना समझ गए, यानी किसी भी चीज़ का सौ पर मान क्या होगा, किसी भी चीज़ का सौ पर मान जो होगा उसी को प्रतिशत कहते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। तो ये अगर आप समझ गए तो आप पूरी प्रतिशत निकाल सकते हैं, पूरा PERCENTAGE आप निकाल सकते हैं, ठीक है ना। PERCENTAGE में बस इतना ही आपको जानना है, प्रतिशत में बाकी आपको कुछ नहीं जानना है, ठीक है ना। ये जो फार्मूला है पूरी प्रतिशत की जान है, परसेंट निकालने का वन अपॉन हंड्रेड होता है, ठीक है ना। तो चलिए अभी कुछ क्वेश्चन देखेंगे। देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन लेकर अभी हम आ गए हैं। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि यदि किसी संख्या का बीस प्रतिशत अस्सी है तो वह संख्या ज्ञात करें। तो यहाँ पर समझने वाली बात है, मैंने आपको शुरू में एक लैंग्वेज बोला कि जैसे आप मेरे यहाँ आप इनविटेशन में आते हैं तो आप अपना बॉडी का हंड्रेड परसेंट लेकर आओगे। ऐसा नहीं होगा कि पचास परसेंट अपनी बॉडी अपने घर पर रख दोगे और हमारे यहाँ पचास परसेंट लेकर आओगे, या फिर मैं आपके पास आता हूँ तो अपनी बॉडी का हंड्रेड परसेंट लेकर आऊँगा। या फिर मान लीजिए, देखिए यहाँ पर नंबर है तो नंबर जो है यहाँ पर बीस परसेंट तीस परसेंट हो सकता है, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ देखने का मतलब है कि बीस परसेंट का जो वैल्यू है, बीस परसेंट किसी भी मान लीजिए नंबर है, कोई भी नंबर, उसका सिर्फ और सिर्फ बीस परसेंट कितना है, बीस परसेंट अस्सी है। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि नंबर क्या होगा, तो नंबर का मतलब कितना, नंबर अपने आप में क्या होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, तो मतलब हंड्रेड परसेंट की हमको वैल्यू निकालनी है। तो समझदार हैं आप, समझ सकते हो कि मतलब बीस परसेंट अस्सी है। तो यहाँ पर सीधे सीधे लिखो बीस प्रतिशत का वैल्यू कितना है, बीस प्रतिशत का वैल्यू है अस्सी, यानी एक प्रतिशत यहाँ पर एक पर एक परसेंट यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक परसेंट हो जाएगा अस्सी बटा अस्सी बटा बीस मतलब यहाँ पर चार हो जाएगा। एक परसेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, सीधे सीधे मैं आपको बताता हूँ, एक यहाँ पर लिख देता हूँ, एक परसेंट की वैल्यू जो होगा चार हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख लो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट का वैल्यू हो जाएगा चार सौ, ठीक है ना। तो समझदार हैं, समझ सकते हो। बाकी ये पहला सवाल है, तो यहाँ पर समझ गए होंगे कि मान लीजिए कोई भी संख्या है, मान लीजिए ये वस्तु है, इसका सिर्फ और सिर्फ बीस परसेंट जो है ये अस्सी है, तो बाकी इसके इसके मतलब पाँच पार्ट हो गए, मतलब ये बीस परसेंट है, ये चालीस परसेंट हुआ, ये साठ परसेंट, अस्सी परसेंट, सौ परसेंट। तो ये अस्सी, ये अस्सी, और फिर ये अस्सी, और फिर ये अस्सी, और फिर ये अस्सी, आठ पचे चालीस हो जाएगा, मतलब चार सौ हो जाएगा। तो इस तरीके से आप समझदार हैं, समझ सकते हो। बाकी दूसरा क्वेश्चन है, धीरे धीरे आपको क्लियर होगा, ठीक है ना। बाकी मैं अपने तरफ से पूर्ण पूर्ण रूप से समझाने की प्रयास करूँगा। तो जैसे देखिए, यदि किसी संख्या का बीस प्रतिशत छः सौ है तो उस संख्या का पच्चीस परसेंट क्या निकालना है। तो मतलब कहना मतलब आपका देखिए कोई जो नंबर है, नंबर का नंबर अपने आप में क्या होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि नंबर का पच्चीस परसेंट क्या होगा, तो चलिए ये भी बता देंगे। तो सबसे पहले हम बीस परसेंट का वैल्यू कितना है, बीस प्रतिशत का मान कितना है, छः सौ है, ठीक है। तो एक प्रतिशत की वैल्यू कितना हो जाएगा, एक प्रतिशत की वैल्यू आपका तीस हो जाएगा। यहाँ पर काट दीजिएगा तो एक प्रतिशत की वैल्यू तीस हो जाएगा, ठीक है ना। तो सीधे सीधे यहाँ पर लिख दो कि वन परसेंट की वैल्यू कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। और फिर आपका हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितना हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू जो है, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर दो जीरो ज़्यादा बढ़ा देंगे तो तीन हज़ार हो जाएगा। और तीन हज़ार का फिर आपको पच्चीस परसेंट निकालना है, ठीक है ना। तो ये हंड्रेड परसेंट हुआ, तो आपको सीधे सीधे ये जो है नंबर हुआ कि जो नंबर पूछा जा रहा है कि उस संख्या, तो ये वो संख्या हुआ जिसका बीस परसेंट छः सौ होता है, ठीक है, समझदार है। बाकी यहाँ पर थोड़ा सा माइंड कीजिएगा कि जैसे यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है पच्चीस परसेंट क्या होगा, तो पच्चीस परसेंट तीन हज़ार का पच्चीस परसेंट क्या होगा, तो तीन हज़ार ऐसे लिख दीजिए। देखिए बाकी ट्रिक से भी मैं बता दूंगा, लेकिन अगर आप मतलब ज़्यादा समझना चाहते हो तो ट्रिक नहीं, ये आप आपके काफ़ी नेवी एम आर लेवल को मैथ्स को करने के लिए। तो पच्चीस परसेंट इस प्रकार से निकालोगे, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, और पच्चीस तिया पचहत्तर और एक जीरो यहाँ सात सौ पचास हो जाएगा। तो वो संख्या का पच्चीस परसेंट सात सौ पचास हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये सब इस तरीके का जो क्वेश्चन है आप समझ गए।
बाकी देखिए इस प्रकार से भी सीधे सीधे पूछ देगा कि पाँच पाँच हज़ार का अट्ठाईस परसेंट कितना होगा। पचास परसेंट बताना आसान है, पच्चीस परसेंट बताना आसान है, लेकिन अट्ठाईस परसेंट पूछ दिएगा तो आप कैसे बनाओगे। तो यहाँ पर देखिए तो ऐसे बनाना है, देखो सीधे सीधे आपको पाँच हज़ार का अट्ठाईस परसेंट, पाँच हज़ार गुना अट्ठाईस प्रतिशत के लिए सौ, ठीक है। तो दो जीरो से दो जीरो काट दोगे, अट्ठाईस में पचास से गुना करना है तो आठ आठ पचास चालीस, चालीस की शून्य, हाथ में लगा चार, पाँच दस चार चौदह और एक जीरो, ये मतलब चौदह सौ जो है, चौदह सौ होगा। अट्ठाईस परसेंट कितना हो जाएगा, चौदह सौ हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, तो ये क्वेश्चन नंबर, सॉरी यहाँ पर एक, एक क्वेश्चन नंबर एक के बाद ये दो हुआ क्वेश्चन नंबर, और ये क्वेश्चन नंबर तीन हुआ इवन। बाकी चलिए यहीं से आप जो भी नंबरिंग आप मत देखो, चलिए तो ये भी क्वेश्चन हो गया। बाकी यहाँ पर तीसरे नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। कहा जा रहा है कि हाँ, यहाँ पर देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, एक परीक्षा में कुल 800 अंक थे, मतलब जो फुल मार्क्स होता है ना, प्राप्तांक जो होता है, फुल मार्क्स कितना था, फुल मार्क्स कितना था, 800 नंबर का मतलब फुल मार्क्स था। और राम ने चौरासी परसेंट अंक प्राप्त किए, तो उसने कितने अंक लाए, तो मतलब 800 का चौरासी परसेंट निकाल दो, 800 का चौरासी परसेंट के लिए बट्टे में 100, और यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो काट जो काट देना है। थोड़ा सा आवाज़ में मतलब बोलने में दिक्कत हो रहा है, थोड़ा मेरा, मेरा गले में प्रॉब्लम है, फिर भी मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, तो आप एक बार थोड़ा सा support कर ही सकते हो। बाकी यहाँ पर देखो गुना कर दो, आठ चौका बत्तीस, बत्तीस दो हाथ में लगा तीन, अट्ठासी चौंसठ तीन बहत्तर, एक मिनट सॉरी चौंसठ तीन सड़सठ होगा ना, तो सड़सठ हो जाएगा, छः सौ बहत्तर हो जाएगा। यहाँ पर बहत्तर जो है ना छः सौ बहत्तर हो जाएगा राइट आंसर। तो ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं चौथा पांचवा क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है। तो जैसे यहाँ पर बोला जा रहा है दीनानाथ अपना मासिक आय का अस्सी प्रतिशत जो है खर्च कर देता है। मतलब कोई व्यक्ति है दीनानाथ नाम का, अस्सी प्रतिशत वो जितना कमाता है उसमें से अस्सी प्रतिशत जो है ना उसको सीधे सीधे आप उसको खर्च कर देता है। बचता है कितना, बीस प्रतिशत बचाता है। तो बीस प्रतिशत यानी हर महीने वो सौ रुपये बचाता है। कहने का मतलब बीस प्रतिशत की जो वैल्यू हुई ना, सौ रुपये जो हुई बीस प्रतिशत की वैल्यू हुई, क्योंकि सौ रुपये बचाता है और बीस परसेंट उसका बचत है। तो मतलब कहने का मतलब एक बीस प्रतिशत का वैल्यू हो जाएगा हंड्रेड, यानी एक, एक प्रतिशत की वैल्यू हो जाएगी, एक प्रतिशत की वैल्यू हो जाएगी पाँच, और टोटल मतलब उसकी मासिक आय, यानी वो व्यक्ति अपने आप में अपना हंड्रेड परसेंट कमाता होगा। ऐसा थोड़ी ना है कि पाँच परसेंट उसका जो आय है उसका आप रख लेते हैं या मैं रख लूँगा, थोड़ी ना होता है। जैसे वो अपने व्यक्ति जो है ना, वो अपने आय यानी वो अपना आय कितना परसेंट कमाएगा, हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट का मान क्या हो जाएगा, तो हंड्रेड परसेंट का मान हो जाएगा यहाँ पर पाँच सौ हो जाएगा ना, तो पाँच सौ रुपये कमाता है, ठीक है। तो सिंपल सिंपल इसी तरीके से पूछता है सवाल। बाकी एक स्कूल में पाँच सौ विद्यार्थी थे, तीन सौ विद्यार्थी विद्यार्थी जो है पास हो गए। यहाँ पर थोड़ा सा इंक्लूड कर लेना, तीन सौ विद्यार्थी जो है पास हो गए, तो बताओ कितने प्रतिशत पास हुए, तो ये, ये पूछा जा रहा है। तो काफ़ी सिंपल है। तो देखिए सीधे सीधे यहाँ पर सिर्फ लैंग्वेज है, तीन सौ विद्यार्थी पास हो गए, यानी देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए तीन सौ विद्यार्थी पास हुए हैं, तो तीन सौ विद्यार्थी लिख देंगे। कितना विद्यार्थियों में पास हुए हैं, पाँच सौ में पास हुए हैं, और प्रतिशत के लिए कितना होता है, सौ से हम इंटू कर देंगे यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर फ्रैक्शन का बात है। तो दो जीरो से दो जीरो काट दिए, फिर पाँच से हम काटेंगे, बीस, बीस पाँच सौ हो जाएगा, और बीस तिहाई साठ परसेंट हो जाएगा। तो इसको आप ऐसे भी कर सकते हो कि मान लीजिए यहाँ पर तीन सौ, तीन सौ, पाँच सौ का, पाँच सौ का कितना, कितना परसेंट है, तीन सौ पाँच सौ का कितना परसेंट है, इस सेंस में आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो, ठीक है ना। बाकी मैंने आपको सीधे सीधे जिस प्रकार से, मान लीजिए आप किसी स्कूल में पढ़ते हो, आपने थोड़ा सा समझिएगा, बाकी क्वेश्चन बाय क्वेश्चन करा देना तो अलग बात है। देखिए मान लीजिए आप ढाई सौ नंबर लाएँ और आपके स्कूल में एक हज़ार नंबर का पेपर होता है, तो जो भी आप PERCENTAGE कैलकुलेट करोगे तो इस प्रकार से ही कैलकुलेट करोगे ना। तो बाकी आपने कितना परसेंट लाया तो इस प्रकार से करोगे फोर टाइम्स, और फिर ये ट्वेंटी फाइव, तो ये पच्चीस परसेंट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देख लो कि एक हज़ार का पचास परसेंट कितना होता है, पाँच सौ होता है, और पाँच सौ का पाँच सौ का मतलब पाँच सौ जो है पचास परसेंट हुआ, आपको निकालना है पच्चीस परसेंट निकालना है, मतलब इसका हाफ करना है, तो इसका भी हाफ करोगे तो ढाई सौ हो जाएगा। तो उसी प्रकार से यहाँ पर मैंने ढाई सौ निकाला है, एक हज़ार का कितना परसेंट है तो पच्चीस परसेंट है, तो समझ गए ना। तो मान लीजिए एक आप अपने आप से कैलकुलेशन कीजिएगा कि आपने, आप अपना अपना मतलब आपका जितना, आप अपने टेंथ में जितना नंबर लाए हो वो यहाँ पर रख देना, और जितना मार्क्स का पेपर हुआ था तो टोटल मार्क्स यहाँ पर लिख देना, और यहाँ हंड्रेड से गुना करके अपना PERCENTAGE कैलकुलेट करना आता है कि नहीं, ठीक है ना। तो ऐसा करना, ठीक है। तो नेक्स्ट ये एक सवाल करते हैं। तो ये सवाल है, एक विमान में 340 यात्री बैठे हैं, मतलब विमान की कैपेसिटी है 340 लोग बैठ सकते हैं, और मतलब 340 लोग अभी सीट हैं बैठे हुए हैं, और विमान की 80% सीटें भर गई है। मतलब कहने का मतलब सीधे सीधे कह रहा है कि 80% बराबर 340, तो और कितने यात्री विमान में आ सकते हैं। तो मतलब विमान की और पहले तो टोटल सीटें निकाल लेते हैं। तो 340 यात्री यहाँ पर देखते हैं 340 यात्री बैठे हुए हैं, ऐसा तो हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है कि 340 यात्री 80% सीटें हैं। यहाँ पर क्वेश्चन का थोड़ा सा चेंज होगा, 340 यात्री बैठ सकते हैं यहाँ पर होगा, ठीक है ना। तो 340 का 80% लोग अभी बैठे हैं, तो 80% लोग हो जाएगा। ऐसे यहाँ पर कैलकुलेट करो, दो जीरो से दो जीरो काटोगे, आठ चौका बत्तीस, तीन चौबीस, तीन सत्ताईस, मतलब दो सौ बहत्तर सीट अभी जो है ऑक्यूपाइड है। अस्सी परसेंट लोग जो है दो सौ बहत्तर लोग हैं, मतलब तीन सौ चालीस में दो सौ बहत्तर लोग हो जाएँगे। ये कितना परसेंट है, अस्सी परसेंट है। बाकी और कितने यात्री आएँगे तो इसको हम घटा देंगे इसमें से, तो देख लो दस में से दो गया आठ, और बाकी यहाँ पर बच जाएगा तेरह, तो तेरह में से सात गया छः, अड़सठ लोग और बैठ सकते हैं विमान में, ठीक है ना। तो यहाँ पर थोड़ा क्वेश्चन में एक विमान में 340 यात्री बैठ सकते हैं होगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर आगे देखते हैं, एक विद्यालय में सत्तर परसेंट लड़के हैं, कहने का मतलब जो भी विद्यालय है, विद्यालय में सत्तर परसेंट बॉयज़ हैं और बाकी गर्ल्स कितनी हो जाएँगी, सत्तर परसेंट जब बॉयज़ हो जाएँगे तो गर्ल्स कितनी हो जाएँगी, तीस प्रतिशत हो जाएँगी ना। तो यहाँ पर सीधे सीधे बोला जा रहा है तीस प्रतिशत गर्ल्स हैं और सत्तर परसेंट बॉयज़ है। बॉयज़ बोला जा रहा है, लेकिन आप गर्ल्स को आप इमेजिन कर सकते हो कि जब बॉयज़ सत्तर परसेंट हैं तो गर्ल्स तीस परसेंट होंगी। लेकिन यहाँ पर गर्ल्स की संख्या दी गई है कि पाँच सौ दस लड़कियाँ हैं, यानी तीस परसेंट की वैल्यू कितनी है, तीस परसेंट की वैल्यू हो जाएगी पाँच सौ दस लड़कियाँ हैं, पाँच सौ दस लड़कियाँ हैं, तीस परसेंट की वैल्यू हो गई। बाकी आप एक परसेंट की वैल्यू निकाल दो, वन एक परसेंट की वैल्यू निकालोगे पाँच सौ दस बटा तीस कर दोगे, एक जीरो से एक जीरो सत्रह मात्र में, मतलब एक परसेंट की वैल्यू हो जाएगी सत्रह सौ सत्रह, ठीक है। बाकी हंड्रेड परसेंट जितने विद्यालय में टोटल लड़के हो जाएँगे, विद्यालय में जो भी हैं टोटल पूछा जाएगा तो सत्रह सौ सत्रह सौ लड़के लड़कियाँ मिलाकर होंगी। बाकी यहाँ पर लड़कों की संख्या पूछा जा रहा है तो पाँच सौ दस यहाँ पर आप घटा दोगे तो घटा दो, यहाँ पर देख लो जीरो से जीरो और दस में से एक गया नौ और फिर यहाँ पर छः में से पाँच गया एक और एक, ग्यारह सौ नब्बे यहाँ पर आंसर हो जाएगा। तो अभी लड़कों की संख्या कितने हैं, ग्यारह सौ नब्बे। तो इस प्रकार से आप कर सकते हो। बाकी ये दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। खासकर ये जो क्वेश्चन है आठवें नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना। एक छात्र को उत्तीर्ण होने के लिए चालीस प्रतिशत अंक प्राप्त करने होते हैं, मतलब पासिंग पासिंग PERCENTAGE है चालीस परसेंट अगर छात्र लाता है तो पास हो जाता है, ठीक है ना। वह सड़सठ अंक लाता है लेकिन तेरह अंकों से फेल हो जाता है। तो मतलब चालीस परसेंट लाने के लिए, चालीस परसेंट के लिए वो सड़सठ नंबर ला दिया, लेकिन फिर भी चालीस परसेंट उसका नहीं हुआ ना, वो तेरह नंबर से फेल हो जाता है। तो मतलब चालीस परसेंट का मतलब ये होगा, तो ये हो जाएगा अस्सी। तो चालीस परसेंट का यहाँ पर देखिए चालीस प्रतिशत का वैल्यू कितना हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा, यानी एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो दो हो जाएगी। तो कहा जा रहा है कि मतलब अधिकतम अंक क्या हो जाएँगे, यानी जो फुल मार्क्स होता है ना, कितना मार्क्स का पेपर होता है, यानी हंड्रेड मार्क्स का ना पेपर होता है, कोई भी पेपर अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। तो यहाँ पर एक परसेंट का वैल्यू दो है तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा, दो सौ हो जाएगा ना। तो ये हो जाएगा राइट आंसर दो सौ, ठीक है। आगे समझते हैं।
देखिए, यदि यदि किसी संख्या के बासठ परसेंट तथा अस्सी परसेंट का अंतर जो है एक सौ अंठानवे है तो वही संख्या का बानवे परसेंट तथा छप्पन परसेंट का अंतर क्या होगा? ये भी काफ़ी मज़ेदार सवाल है। उससे पहले ये सवाल आप कर सकते हो, पाँच सौ का बीस परसेंट का चालीस परसेंट क्या होगा? तो चलिए सबसे पहले जो जैसे सीरियल है वैसे ही करते हैं। तो यहाँ पर देखना कि कहा जा रहा है कोई भी संख्या है उसका मान लीजिए एक्स है, उसका बासठ परसेंट है, बासठ परसेंट है और अस्सी परसेंट है, जो भी है संख्या उसका अस्सी परसेंट है, तो उसका जो अंतर है अंठा एक सौ अंठानवे है। तो जैसे देखिए मान लीजिए सपोज कीजिए कोई संख्या है उसका बासठ परसेंट और अस्सी परसेंट, इसका अंतर जो है कितना है, अंतर एक सौ अंठानवे है। और वाकई में ये PERCENTAGE में कितना अंतर हो रहा है, तो ये अंतर हो रहा है भाई अट्ठारह हो रहा है, ठीक है ना, अट्ठारह हो रहा है। तो ये कहने का मतलब अट्ठारह परसेंट का डिफरेंस जो है एक सौ अंठानवे हो रहा है, यानी एक परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक परसेंट की वैल्यू हो जाएगी अठारह कम अठारह, अठारह कम, मतलब कहने का मतलब एक परसेंट की वैल्यू हो जा रही है ग्यारह। सीधे सीधे मेरे भाई लिख दो, एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ग्यारह हो जाएगी। बाकी अगर हंड्रेड परसेंट की वैल्यू पूछा जाएगा तो ग्यारह सौ हो जाएगा। यदि संख्या पूछा जाएगा तो संख्या अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू ग्यारह सौ हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर वो नहीं पूछा जा रहा है, यहाँ पर पूछा जा रहा है कि बानवे परसेंट और छप्पन परसेंट का अंतर क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले बानवे परसेंट क्या होगा, तो बानवे परसेंट सबसे पहले निकाल लो। तो बानवे परसेंट निकालोगे तो बानवे बानवे लिख दो दो बार, तो दो नौ दो ग्यारह नौ एक दस, मतलब दस सौ बारह हो जा रहा है बानवे परसेंट। और छप्पन परसेंट कितना हो जाएगा, छप एक परसेंट ग्यारह होता है तो ग्यारह से गुना कर रहा है, ठीक है ना, तो छप्पन छप्पन कर दिए और ये छः हो गया, छः पाँच ग्यारह, छः सौ सोलह, मतलब दस सौ बारह में से छः सौ सोलह को घटा देना है। दस सौ बारह में से छः सौ सोलह को घटा दोगे तो आपका सीधे सीधे आंसर हो जाएगा तीन सौ छियानवे हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन कर लेते हैं, पाँच सौ का बीस परसेंट का चालीस परसेंट क्या होगा। इस प्रकार के क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। तो पाँच सौ का बीस परसेंट तो सीधे सीधे बार बार निकालोगे, जैसे पाँच सौ का बीस परसेंट निकालो फिर चालीस परसेंट, सीधे सीधे यहाँ पर कैलकुलेट कर दो, आपको मालूम होता है कि जैसे पाँच सौ है तो पाँच सौ लिख दिए, ठीक है, का का मतलब गुना होता है, और बीस है तो बीस, और परसेंट का मतलब बटे का सौ होता है, और फिर चालीस है तो चालीस परसेंट का मतलब बटे का सौ।
थोड़ा सा मैं, मुझे सर्दी खांसी है तो आप कोऑपरेट करना। यहाँ पर देखिए दो जीरो से यहाँ पर दो जीरो काट देंगे और बाकी के ये दो जीरो काट देंगे तो चार पाँच छः बीस, बीस दूनी चालीस, चालीस हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है ना। आप कैलकुलेट कर लेना। बाकी जय हिंद सभी को, सभी को जय हिंद। और कुछ क्वेश्चन मैं आपको दे देता हूँ, जैसे एक क्वेश्चन आपको मैं दे देता हूँ, ये दोनों क्वेश्चन का देखिए आपको आंसर किस वे में करना है। सबसे पहले आप समझ लीजिए आंसर किस वे में करना है। सबसे पहले अपना नाम लिखी जाए, लिख लीजिएगा। जैसे मैं अपना नाम लिख दिया, मैं अपना नाम लिख दिया। मैं जैसे मान लीजिए मैं हूँ वेस्ट बंगाल से हूँ, तो मैंने वेस्ट बंगाल यहाँ पर लिख दिया। और फिर मैंने लिखा question first, question first answer, question का फर्स्ट का आंसर लिख देना है कि क्या आएगा। फिर आपका क्वेश्चन सेकंड का आंसर लिख देना है, क्वेश्चन सेकंड का आंसर क्या होगा। इस प्रकार से आप कमेंट करना, ठीक है ना, ताकि अच्छा लगे। बाकी आप ये वीडियो कैसा लगा ये भी बताना। तो चलिए क्वेश्चन आप ध्यान से लिखिएगा। देखिए छः हज़ार का, छः हज़ार का एक सौ, एक सौ अस्सी परसेंट क्या होगा। देखिए ऐसा मत समझिएगा कि परसेंट सिर्फ सौ तक ही होता है, परसेंट आगे भी आप कैलकुलेट कर सकते हो। मान लीजिए मैं आप, मान लीजिए ये कोई वस्तु है, ये वस्तु की क्वांटिटी है दो के जी, और इस प्रकार की मैं आपको एक और वस्तु दे देता हूँ, तो ये वस्तु दो सौ परसेंट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप PERCENTAGE को हंड्रेड से ज़्यादा भी परसेंट आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो छः हज़ार का एक सौ अस्सी परसेंट क्या होगा, मतलब इसका ये तो अपने आप में हंड्रेड परसेंट है ही, इससे अस्सी परसेंट ज़्यादा आपको क्या होगा ये आपको बताना है। मतलब एक सौ अस्सी परसेंट निकालना है, ठीक है ना, ये बताना। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर सेकंड ध्यान देना, पाँच हज़ार का बारह परसेंट का पचास परसेंट क्या होगा। एक मिनट, बारह परसेंट का पचास परसेंट क्या होगा, ठीक है ना। यहाँ पर का का मतलब गुना ही डायरेक्ट लिख दिया हूँ, कोई बात नहीं। बाकी कुछ क्वेश्चन और ध्यान लिखिए, ध्यान से लिख लीजिए। जैसे यहाँ पर ध्यान दीजिए, बारह सौ का, बारह सौ का पच्चीस परसेंट का पचास परसेंट आपको बताना है। बारह सौ का पच्चीस परसेंट का पचास परसेंट। बाकी आप लोग कमेंट में अपना आंसर लिखिए अपने नाम के साथ, ठीक है ना। वीडियो को लाइक कर देना वीडियो को लाइक तो करना ही है आपको। ये जो पीडीएफ है ना परसेंटेज का, दस क्वेश्चन का पीडीएफ है। बाकी देखिए ये जो है लेवल जो है नेवी एमआर का लेवल का, इस प्रकार का ही क्वेश्चन पूछा जाता है। ना तो इससे थोड़ा भी कम पूछा जाता है, नहीं इससे ज़्यादा। इससे ज़्यादा हो सकता है, लेकिन इससे कम क्या पूछा जाएगा मेरे दोस्त। बाकी इससे ज़्यादा के क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना चाहते हैं, इससे थोड़ा हाई लेवल का, तो मैं उसका पीडीएफ Telegram Group में डाल दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग जुड़ जाना, ठीक है ना। तो Telegram Group में बाकी आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मेरे भाई। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बाय, टेक केयर।